नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ ऋषभ चौहान। इस कुख्यात अपराधी की चाल ढाल देखकर क्या आपको लगता है ये पुलिस की हिरासत में है? जिस तरह के तेवर ये दिखा रहा है, ऐसा लग रहा है कि ये अपनी ससुराल पहुंचा है। ये वही कुख्यात अपराधी है और टीएमसी का नेता है shahjahan sheikh, जिस पर अनगिनत हिंदू महिलाओं और लड़कियों के साथ बलात्कार करने का आरोप है। ममता की पुलिस ने आखिर पचपन दिनों की कड़ी मेहनत के बाद इसे हिरासत में लिया है, लेकिन उनकी कड़ी मेहनत के पीछे डर है कोर्ट का, जिसने shahjahan sheikh की गिरफ्तारी का आदेश ममता सरकार को दिया था। हम आगे कुछ बताएं, लेकिन उससे पहले देख लेते हैं shahjahan sheikh कहां से घटना को अंजाम देता था और कैसे पूरी ममता सरकार सब कुछ जानते हुए भी इस पर अपनी ममता लुटा रही थी।
दिखाओ क्या, कौन सी जगह दिखा रही है?
ये जो सब है, सब घेरी में जो छोटा छोटा घर बना के रखा है, यहाँ पर सब बिस्तरा उस्तरा लगा हुआ है। लड़कियों को लाकर यहीं पर गलत काम करता है वो लोग।
कौन? shahjahan sheikh.
Shahjahan Sheikh, उत्तम सरदार और शिबू हाजरा।
वीडियो में जो जगह आप देख रहे हैं, यहीं पर shahjahan sheikh और उसके गुंडे हिंदू महिलाओं को लाकर उनके साथ बलात्कार करते थे। अब जहां shahjahan sheikh के काले कारनामे सभी के सामने आ चुके हैं और पूरे देश में बवाल मचा हुआ है, तो संदेश खाली की ये डरी सहमी महिलाएं भी shahjahan sheikh और उनके गुंडों पर अपना गुस्सा निकाल रहे हैं। आपको बताते हैं कि बांग्लादेश से आकर यहां मजदूरी करने वाले shahjahan sheikh की असली कहानी, आखिर कैसे मुस्लिम वोटों के आगे अपने घुटने टेक चुकी ममता सरकार ने इसे मजदूर से पूरे राज्य का मालिक बना दिया था। shahjahan sheikh पर जमीन हड़पने से लेकर महिलाओं पर अत्याचार करने तक के आरोप हैं। उसकी दस हजार करोड़ के राशन घोटाले में भी संलिप्तता सामने आई है, लेकिन अभी गिरफ्तारी ईडी अधिकारियों पर हमले के मामले में हुई है। इस केस में वो पचपन दिन से फरार चल रहा था। ईडी का दावा है कि पश्चिम बंगाल के राशन वितरण घोटाले में करीब दस हजार करोड़ रुपए का भ्रष्टाचार हुआ है। इस मामले में सबसे पहले बंगाल के पूर्व मंत्री ज्योति प्रिय मल्लिक को गिरफ्तार किया गया। बाद में टीएमसी नेता shahjahan sheikh और बनगांव नगरपालिका के पूर्व चेयरमैन शंकर अद्दा की भी संलिप्तता सामने आई। ईडी की टीम ने पूर्व बोगांव नगरपालिका अध्यक्ष और टीएमसी नेता शंकर अद्दा को गिरफ्तार कर लिया। अद्दा और शाहजहां को पूर्व खाद्य मंत्री ज्योति प्रिय मलिक का करीबी माना जाता है। इससे पहले केंद्रीय एजेंसी ने अद्दा और उनके परिवार के सदस्यों से जुड़ी संपत्ति की जांच की थी। जांच एजेंसी का कहना है कि घोटाले की करीब रकम में से दो हज़ार करोड़ रुपए अवैध रूप से दुबई भेजे गए थे। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग को शाहजहां और उनके सहयोगियों के खिलाफ आदिवासी परिवारों की महिलाओं के साथ यौन शोषण और जमीन हड़पने की पचास शिकायतें मिली हैं। राज्य सरकार के अधिकारियों ने कहा, हमें करीब एक हज़ार दो सौ पचास शिकायतें मिली हैं, जिसमें चार सौ भूमि मुद्दों से संबंधित हैं। अब जान लीजिए शाहजहां शेख की बांग्लादेश से बंगाल आने और यहां अपना साम्राज्य खड़ा करने की कहानी। स्थानीय सूत्र बताते हैं कि शाहजहां शेख सालों पहले बांग्लादेश से भागकर पश्चिम बंगाल आ गया था। चार भाई बहनों में सबसे बड़े शाहजहां का घर आज भी वहां है। उत्तर चौबीस परगना का संदेश खाली इलाका बांग्लादेश की सीमा से सटा है, इसलिए वो यहां रहकर जीवन यापन करने लगा। शुरुआत में उसने यहां खेतों और ईंट भट्टों पर मजदूरी की। इसके अलावा शाहजहां ने नाव और सवारी गाड़ी भी चलाई। यह सिलसिला कुछ सालों तक चलता रहा। उस समय पश्चिम बंगाल की राजनीति में मार्क्सवादी कम्युनिटी पार्टी शीर्ष पर थी। साल दो हज़ार दो में शाहजहां ने ईंट भट्टे के मजदूर की यूनियन बनाई और उनका नेता बन गया। यूनियन के नेता होने से इलाके में सक्रियता बढ़ गई और मकबा के करीब आ गया। साल दो हज़ार चौबीस में शाहजहां ने राजनीति में एंट्री ली और मकबा में शामिल हो गया। कहते हैं कि सत्ता का संरक्षण मिलते ही शाहजहां ने स्थानीय लोगों के खेतों और जमीनों पर कब्जा करना शुरू कर दिया। उपजाऊ खेतों को लीज पर लिया, उनमें पानी भरकर मछली और झींगा पालने का धंधा शुरू कर दिया। कुछ दिनों में शाहजहां की दबंगाई सिर चढ़कर बोलने लगी। जो किसान उसे लीज पर खेत देने से मना करते थे, उनके साथ दुर्व्यवहार और मारपीट तक की जाती थी। वक्त के साथ उसने पहले किसानों को लीज की रकम देना बंद किया, फिर खेतों पर ही कब्जा जमा लिया। साल दो हज़ार ग्यारह में बंगाल में टीएमसी की सरकार बनी तो शाहजहां ने भी राजनीतिक पाला बदल लिया और साल दो हज़ार बारह में वो टीएमसी से जुड़ गया। लेकिन उसके कारनामे गुंडाई और अत्याचार नहीं बदले। यह सिलसिला वैसे ही चलता रहा जैसे वो अपने मुताबिक चलाता आ रहा था। लेकिन कहते हैं ना कि पाप का घड़ा कभी ना कभी भर ही जाता है, और वही हुआ शाहजहां शेख के साथ। उसने ईडी की टीम पर हमला करवाया। कोर्ट के आदेश के बाद उस पर कार्रवाई के लिए ममता सरकार पर दबाव पड़ा तो उसके कारनामे सामने आने लगे, जिसमें संदेश खाली अब सुर्खियों में है। लेकिन सवाल ये भी है कि जिस तरह से वो हिरासत में अपने तेवर दिखा रहा है, कहीं उसे केंद्रीय एजेंसियों से बचाने के लिए ममता सरकार की पुलिस ने तो सेफ कस्टडी में नहीं लिया है। आखिर ममता सरकार की ऐसी कौन सी कमजोरी है जो शाहजहां शेख के पास है? क्योंकि जिस तरह से ममता सरकार शाहजहां शेख के सामने नतमस्तक है, वो सभी को खटक रहा है। और इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है, एक बार हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए Aaryaa News को भी फॉलो कर लेना। मिलता हूं आपसे किसी और वीडियो में। जय हिंद।